Hello friends, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर आप Lenovo laptop use कर रहे हो और आपके जब आप लैपटॉप स्टार्ट करते हो तो आपको एक एरर आ जाता है EFI network zero four IPv6, ठीक है। तो आपको एक लैपटॉप के अंदर आपको ये एरर देखने को मिलता है कई बार, तो इसको कैसे फिक्स करना है हम लोग सब इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या, या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो हर टाइप का आपको यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो ये आपको एरर आ रहा है उसके लिए आपको क्या करना है, जो आपका सिस्टम का पावर बटन है यहाँ पर इसको आप दबा के प्रेस करके रखना है आपको। तो क्या होगा, इससे आपका सिस्टम शट डाउन हो जाएगा, ठीक है। शट डाउन होने के बाद आपको क्या करना है, बायोस के अंदर जाना है। बायोस के अंदर जाने के लिए यहाँ पर कुछ की रहता है, जैसे F2 से भी आप बायोस में जा सकते हो और यहाँ पर F twelve, F12 से भी आप बायोस के अंदर जा सकते हो। डिपेंड करता है कि जो आपका लैपटॉप है वो कौन सी की प्रेस करने से आपका बायोस के अंदर जा रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर मेरे सिस्टम के अंदर यहाँ पर एक पावर बटन है, पावर बटन के पास एक, ये एक बटन लगा हुआ है, यहाँ पर प्रेस करने के बाद ही ये बायोस के अंदर जाता है, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। बायोस के अंदर जाने के लिए मैं यहाँ पर एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ, बायोस सेटअप, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपका सिस्टम है यहाँ पर आपको कुछ कॉन्फ़िगरेशन सेट करना पड़ेगा, जो आपको वो अगर एरर आ रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स के अंदर जाना है। यहाँ पर आपका जो सिस्टम का ये सिस्टम टाइम और सिस्टम डेट है वो आपको अप टू डेट रखना है। जैसे कि यहाँ पर अभी प्रॉपर, इतना टाइम हुआ है तो आपको वही टाइम रखना है, प्रॉपर टाइम यहाँ पर रखना है आपको, ओके। उस, उसके बाद आपको बूट के अंदर जाना है। यहाँ पर बूट में आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर बूट मोड UEFI करके एक ऑप्शन है। यहाँ पर आपको ले जाकर माउस को, कीबोर्ड पर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। नीचे की तरफ आप देख पा रहे हो यहाँ पर UEFI और लेगेसी करके एक ऑप्शन है। यहाँ पर आपको क्या करना है, लेगेसी सिलेक्ट करना है। लेगेसी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर लेगेसी करके एक ऑप्शन दिखने लग जाएगा आपको बूट मोड के अंदर, ओके। यहाँ पर आपको देख पा रहे हो कि यहाँ पर आपका लेगेसी सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका जो कीबोर्ड है वहां पर आपको F10 select करना है, F10 पर क्लिक करना है, Fn press करना है और उसके साथ ही आपको F10 press करना है।
यहाँ पर आपको सेविंग के लिए पूछेगा येस और नो, आपको येस कर देना है। तो क्या होगा, आपका जो लैपटॉप है वो रिस्टार्ट हो स्टार्ट हो जाएगा, रिस्टार्ट हो जाएगा आपका सिस्टम। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूं, एंटर प्रेस करूंगा, यहाँ पर यहाँ पर आपका सिस्टम रिस्टार्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि आपका जो सिस्टम है वो प्रॉपर बूट हो चुका है और यहाँ पर आप लॉगिन कर पा रहे हो। और जो आपको एरर आ रहा था वो पहले, अभी वो एरर नहीं आ रहा है। आई होप आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे आपका जो एरर आ रहा था वो कैसे फिक्स करना है, कैसे ठीक करना है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया है, please subscribe my channel, bell icon दबाना ना भूलिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you so much.